Hello everyone, this is Diksha Rathore and welcome back to my channel. So friends, इस वीडियो में हम शिक्षा का अधिकार अधिनियम यानी राइट टू एजुकेशन 2009 के बारे में पढ़ेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपके हर TET EXAM में इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। शुरू कर लेते हैं। और डियर देखिए, मैंने इसमें ना हाईलाइट किए हुए हैं रेड कलर से, तो आपको ये ना अच्छे से नोट डाउन कर लेने हैं, ठीक है। तो देखिए, शिक्षा के महत्व को ध्यान में रखते हुए राज्य के नीति निर्देशक तत्व एवं संविधान के अनुच्छेद 45, तो ये ना पूछा जा सकता है कि कौन सा अनुच्छेद है, तो वो है अनुच्छेद 45 में 14 वर्ष तक की आयु के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा यानी फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन की व्यवस्था करने के निर्देश जो है इस अधिनियम में दिए गए। तो आपको ये अच्छे से याद रखना है। और इसके साथ ही इस एक्ट को 1 दिसंबर 2002, तो ये डेट आपको याद रखनी है, 1 दिसंबर 2002 को 14 वर्ष तक के बच्चे हेतु निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन को बेसिक राइट बनाने और बच्चों को शिक्षा के अवसर प्रदान करने हेतु माता-पिता एवं अभिभावक का मूल्य कर्तव्य बनाने के लिए संविधान में संशोधन जो है छियासीवां संशोधन अधिनियम 2002 पारित किया गया। तो ये आपको अच्छे से याद रखने हैं। और देखिए, इस संशोधन के तहत संविधान में एक नया अनुच्छेद 21 ए जोड़ा गया, 45 अनुच्छेद में जो है करेक्शन किया गया, ठीक है। कौन से अनुच्छेद में संशोधन किया गया, तो 45 वहां जो अनुच्छेद है, ठीक है। अब हम इससे रिलेटेड जो है क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो ये है राइट टू एजुकेशन 2009 के अकॉर्डिंग कक्षा फर्स्ट से लेकर कक्षा 8 तक यदि प्रवेश दिए गए सदस्यों की संख्या जो है 200 से अधिक है तो विद्यार्थी और शिक्षक का अनुपात क्या होगा। देखो रेशो क्या होगी कि अगर 200 से अधिक जो है मेंबर्स बनते हैं स्कूल में, ठीक है, मतलब विद्यार्थियों की संख्या अगर 200 से अधिक है तो विद्यार्थी और टीचर का जो रेशियो होगा वो होगा कि चालीस, चालीस विद्यार्थियों पर एक टीचर होगा, ठीक है, 40 विद्यार्थियों पर एक टीचर की नियुक्ति होगी, ठीक है। तो ये इसको अच्छे से याद रख लेना। राइट टू एजुकेशन के तहत उच्च प्राथमिक स्तर पर न्यूनतम शैक्षणिक घंटे एवं कार्य दिवस होंगे, तो ये होंगे 1000 घंटे यानी 220 दिन। क्लियर? तो ये आप अच्छे से इसको याद रखना। अगला है राइट टू एजुकेशन की किस धारा में यह बताया गया कि शिक्षक जो है प्राइवेट ट्यूशन नहीं पढ़ा सकता, तो ये बताया गया धारा 28 में, ठीक है। ये कौन सी धारा में बताया गया, तो ये बताया गया धारा 28 में। ये डियर आंसर है, ये मेरा जो है मिस्टेक है, मैंने रेड कलर में इसको नहीं किया है।
तो ये आपको अच्छे से याद रखना है। और शिक्षा का अधिकार अधिनियम एक्ट, राइट टू एजुकेशन 2009 में इस पर ध्यान नहीं दिया गया। तो ये दिया गया 14 वर्ष के पश्चात वाली जो शिक्षा है, ठीक है। राइट टू एजुकेशन में जो है किस पर ध्यान नहीं दिया गया, तो 14 वर्ष के पश्चात वाली जो शिक्षा है, क्योंकि डियर देखिए, क्योंकि उसमें बताया गया था कि 14 वर्ष तक की आयु के बच्चों के लिए ये है फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन, लेकिन 14 वर्ष के पश्चात जो है इस शिक्षा पर कोई ध्यान नहीं दिया गया, ठीक है, क्योंकि ये तो 14 वर्ष तक के बच्चों के लिए था ना, इसीलिए। अगला है, छात्र एवं शिक्षक अनुपात में क्या प्रधान अध्यापक शामिल होगा? तो नहीं, क्योंकि डियर ऐसा नहीं है कि इसमें अध्यापक ही प्रधान होगा, इनमें जो है रेशियो होती है, डिवाइड होता है, जिसमें शिक्षक भी इंक्लूड होता है और बच्चा भी इंक्लूड होता है। ओके, राइट टू एजुकेशन 2009 के अनुसार विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को किस शिक्षा के, अ, शिक्षा व्यवस्था के अंतर्गत पढ़ाना चाहिए? तो समावेशी शिक्षा व्यवस्था की, मतलब इंक्लूसिव एजुकेशन हमें यहाँ पर फॉलो करनी होगी। जो स्पेशल नीड वाले बच्चे हैं या टैलेंटेड बच्चे हैं, विकलांग बच्चे हैं, कोई भी कैटेगरी के बच्चे हैं, तो राइट टू एजुकेशन कहता है कि सभी को समावेश करके बच्चों को पढ़ाना है। Okay, right to education act की कौन सी धारा अध्यापकों के कर्तव्य से संबंधित है? तो ये है धारा 24। कौन सी धारा है जो अध्यापकों के कर्तव्यों का ज्ञान उनको कराती है? तो ये है धारा 24। एक प्राथमिक विद्यालय कक्षा फर्स्ट से फिफ्थ तक में कुल 62 विद्यार्थी हैं। राइट टू एजुकेशन 2009 के अनुसार वह कितने शिक्षक उपलब्ध कराने होंगे? तो ये है 3 शिक्षक, ठीक है। अगर फर्स्ट से फिफ्थ तक में कुल, अ, जो है 62 स्टूडेंट हैं, तो राइट टू एजुकेशन 2009 के अनुसार वह कितने शिक्षक उपलब्ध कराने होंगे, उनके लिए कितने शिक्षक जो है नियुक्त करने होंगे? तो ये करने होंगे 3 शिक्षक। क्लियर है। अगला है, एक प्राथमिक शिक्षक को जो प्राइमरी टीचर होता है उसको शिक्षक और तैयारी के लिए कितने कार्य घंटे प्रति सप्ताह, है ना, राइट टू education act 2009 के अंतर्गत विहित किए गए? तो ये किए गए हैं 45 आवर, मतलब 45 घंटे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कक्षा 6 से 8 हेतु विद्यालय कितनी दूरी पर होगा? तो ये होगा 3 किलोमीटर के अंदर। क्लियर है। नेक्स्ट है, एक 9 साल के बच्चे, अ, एक 9 साल के बच्चा जो पहले कभी स्कूल नहीं गया हो, राइट टू एजुकेशन के अनुसार किस कक्षा में प्रवेश दिया जाएगा? तो ये दिया जाएगा चौथी कक्षा में, क्योंकि उसकी एज के अकॉर्डिंग ही उसको जो है एडमिशन दिया जाएगा। और ये कौन सी धारा है? धारा 4 के अनुसार, ठीक है, कि अगर एक बच्चा 9 साल तक जो है वो स्कूल ही नहीं गया है, लेकिन उसके एज के अकॉर्डिंग उसको राइट टू एजुकेशन के अकॉर्डिंग उसको जो है उसकी, अ, जो उसमें उसको क्लास में होना चाहिए तो उसमें ही उसको एडमिशन मिलेगा। तो कौन सी कक्षा में? चौथी कक्षा में, धारा 4 के अनुसार।
नेक्स्ट है Right to Education Act 2009 में कुल धाराएं, अध्याय एवं अनुसूचियां कितनी हैं? तो धाराएं जो है 38 हैं, अध्याय 7 है और अनुसूची है 1। तो ये आप अच्छे से याद रख लेना। किस अध्याय में सर्वाधिक धाराएं हैं? तो अध्याय 4 में जो बारह से 28 तक जो है धाराएं हैं, कितनी धाराएं हैं? 16 धाराएं। क्लियर। नेक्स्ट है Right to Education Act 2009 की किस धारा के अंतर्गत प्रबंधन समिति यानी स्कूल मैनेजमेंट कमेटी जो है प्रावधान है? तो ये है धारा 21 के अंतर्गत। क्लियर। राइट टू एजुकेशन धारा 17 का प्रावधान है, तो ये है बच्चों को शारीरिक दंड नहीं देना। तो धारा 17 का प्रावधान ये है कि बच्चों को हम फिजिकली टॉर्चर नहीं कर सकते, उनको फिजिकली हम पनिश नहीं कर सकते। ओके। शिक्षा अधिनियम 2009 की किस धारा में छात्र एवं शिक्षक अनुपात का वर्णन है? तो ये है धारा 25 में। शिक्षक और जो है छात्र का रेशियो जो है 40 बच्चों पर एक टीचर की जो है नियुक्ति होगी। तो ये कौन सी धारा में है? धारा 25 में। भारत सरकार ने बच्चों के लिए मुफ्त एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम किस वर्ष में लागू किया था? तो ये किया था 2009 में। Free and compulsory education act 2009 में जो है ये पारित किया गया था। भारत शिक्षा को बच्चों का मौलिक अधिकार घोषित करने वाला विश्व का कौन सा देश बन गया है? तो ये बन गया है 135वां। क्लियर। शिक्षा का अधिकार अधिनियम संपूर्ण देश में कब लागू किया गया? तो ये 1 अप्रैल 2010 में। देखिए पारित तो हुआ था 2009 में, लेकिन लागू कब हुआ था? 2010 में। तो आप इसको मत भूलना, पारित हुआ था 2009 में, लागू हुआ था 2010 में। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिकार अधिनियम rte 2009 के अनुसार 200 बालकों पर शिक्षकों की संख्या कितनी होगी? तो जैसे कि मैंने कहा है 40 बच्चों पर एक, है ना, 40 बच्चों पर एक टीचर की नियुक्ति होगी। निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 का विस्तार जो है किस राज्य में नहीं किया गया? तो ये नहीं किया गया जम्मू कश्मीर में। rte 2009 के तहत प्राइवेट स्कूलों में कितने प्रतिशत सीटें निर्धन विद्यार्थियों के लिए आरक्षित होती हैं, रिजर्व्ड होती हैं? तो ये होती हैं 25%। क्लियर। rte को लोकसभा में कब पारित किया गया? तो ये किया गया 4 अगस्त 2009 में। देखिए लोकसभा में इसको पारित किया गया था 4 अगस्त 2009 में और लागू किया गया था 1 अप्रैल 2010 को।
एसएमसी मेंबर जो होते हैं ना, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी का अध्यक्ष कौन होता है, तो पेरेंट्स होते हैं। जो स्कूल में बच्चे पढ़ते हैं ना, उन्हीं के पेरेंट्स को जो है एसएमसी मेंबर बनाया जाता है, स्कूल मैनेजमेंट कमेटी। क्लियर। राज्यसभा में rte act कब पारित किया गया? तो ये किया गया 20 जुलाई 2009 में। तो ये डेट आपको याद रखनी है कि राज्यसभा में कब इसको पारित किया गया और लोकसभा में कब पारित किया गया। राज्यसभा में पारित पारित किया गया 20 जुलाई को और 4 अगस्त को पारित किया गया लोकसभा में। rte को राष्ट्रपति के द्वारा मंजूरी कब प्रदान की गई? तो ये 26 अगस्त 2009 को राष्ट्रपति के द्वारा जो है मंजूरी जो दी गई वो दी गई 2009 में 26 अगस्त को। यदि प्राथमिक स्तर पर 150 से अधिक बच्चे हों तो इनके लिए क्या प्रावधान है? एक प्रधानाध्यापक एवं 5 शिक्षक। अगर किसी स्कूल में 150 से अधिक बच्चे हों तो वहां पर एक प्रधानाध्यापक होगा और 5 जो है अन्य शिक्षक होंगे। rte 2009 के अनुसार उच्च प्राथमिक स्तर पर अर्थात कक्षा 6 से 8 हेतु छात्र एवं शिक्षक का अनुपात होना चाहिए, तो ये होना चाहिए 35 बच्चों पर एक शिक्षक, यानी 35 बच्चों पर एक शिक्षक, 35 रेशो 1, तो ये अनुपात होगा। उच्च प्राथमिक स्तर पर यानी उच्च प्राथमिक स्तर होता है डीएच छठी से आठवीं तक के जो बच्चे होते हैं उसके, ठीक है, तो बच्चे होने पर प्रधानाध्यापक की जो अपॉइंटमेंट है, नियुक्ति होगी, तो वो है 100 से अधिक, मतलब 100 से अधिक जब बच्चे होते हैं ना तो वहां पर प्रधानाध्यापक की जो है अपॉइंटमेंट होती है। क्लियर है। नेक्स्ट है Right to Education Act 2009 कब लागू किया गया? तो ये लागू किया गया 1 अप्रैल 2010 को, लेकिन जम्मू कश्मीर में इसको लागू नहीं किया गया। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा की मूल अधिकार के रूप में किस अनुच्छेद में जोड़ा गया? तो ये जोड़ा गया अनुच्छेद 21 ए। शिक्षा के अधिकार अधिनियम के तहत प्राथमिक कक्षाओं में छात्र एवं शिक्षक का अनुपात कितना होता है? तो ये होता है प्राथमिक कक्षा की अगर हम बात करें तो 30 बच्चों पर एक टीचर, ठीक है। rte 2009 के तहत शिक्षक के लिए एक सप्ताह में न्यूनतम घंटे कितने होने चाहिए या कितने घंटे कार्य होते हैं? तो होते हैं 45 घंटे। rte 2009 के तहत प्राथमिक स्तर पर न्यूनतम शैक्षणिक घंटे, है ना, एजुकेशनल जो आर है उसका कार्य जो है कितने दिवस होते हैं? तो 800 घंटे, मतलब 200 दिन। तो इसको आप ना अच्छे से याद कर लो क्योंकि बहुत ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो पूछे जाएंगे एग्जाम में। निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा राइट टू एजुकेशन के अधिकार में किस आयु वर्ग के बच्चों को रखा गया? तो ये रखा गया 4 से 14 वर्ष तक के बच्चों को।
अगला है राइट टू एजुकेशन निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 की कौन सी धारा राज्य सरकार को नियम बनाने की शक्ति देती है? तो ये देती है धारा 38। कक्षा एक से पांच तक के बालकों के संबंध में विद्यालय आप आसपास से कितने किलोमीटर की दूरी के भीतर स्थापित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा एक किलोमीटर के अंदर। rte 2009 के तहत अध्यापकों के प्रशिक्षण के लिए, उनकी ट्रेनिंग के लिए मानकों का व्यय व लागू करने का अधिकार किसे होगा? तो ये केंद्र सरकार को होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट को। और जो है मानकों का विकास मतलब और उस पर जो खर्चा होगा वो होगा 25%। ठीक है डियर। अगला है शिक्षा के अधिकार की प्रकृति होती है तो ये संवैधानिक होती है। क्लियर। rte के तहत किस कक्षा तक बालक को रुकाया निष्कासित नहीं किया जा सकता? कक्षा एट तक, मतलब हम उसको रोकने से नहीं, मतलब उसको हम पढ़ाने से नहीं रोक सकते। तो कौन सी कक्षा तक? आठवीं कक्षा तक। ठीक है, तो ये हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो कंप्लीट हो जाते हैं। और आज का जो क्विज का, क्विज का क्वेश्चन है, कक्षा एक से कक्षा पांच तक के विद्यार्थियों के लिए विद्यालय की दूरी जो है कितनी होनी चाहिए? तो इसका आंसर जो है आपको यूट्यूब में ही देना है। आप कुछ बच्चे जो है व्हाट्सएप पर मैसेज करते हैं कि इसका आंसर ये है मैम, तो ऐसे नहीं करना है भाई। इसका आंसर आपको ऐड टू कमेंट में ही देना है। वीडियो के नीचे ऑप्शन होता है ऐड टू कमेंट, वहां पर अपना आपको आंसर देना है। और देखिए मुझे ना काफ़ी अच्छा लगता है कि जब आप कमेंट करते हो, जैसे जिसमें से मैं बताऊं तो आ, कुछ नाम मुझे याद है, जैसे लक्ष्मी हो गई, सृष्टि, कविता, कपिल, ठीक है। तो मुझे एग्जैक्ट नाम याद नहीं है अभी, वैसे काफ़ी स्टूडेंट है जो मैं पूछती हूँ ना तो वो रिप्लाई करते हैं और मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप ध्यान से सुनते हैं और एक फॉलो करते हैं, है ना, जो भी मैं बोलती हूँ। तो इसका आंसर भी आपको कमेंट में ही देना है कि कक्षा एक से कक्षा पाँच तक के विद्यार्थियों के लिए विद्यालय की दूरी कितनी होनी चाहिए। तो इसका आंसर आपको कमेंट में देना है और ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, यहाँ पर आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। So thanks for watching my video, do like share and subscribe my YouTube channel. Till then bye bye, रब राखा, जय भोलेनाथ।